प्राचीन काल की बात है, एक बार देव और दानवों में युद्ध छिड़ गया। युद्ध लंबे समय तक चला। अथक प्रयास के पश्चात देवताओं ने दानवों को पराजित कर दिया। देवताओं ने जीत की खुशी मनाई। दानवों को हराने के पश्चात देवों के मन में अपनी शक्ति का अहंकार उत्पन्न हो गया था। यह सब देखकर परमात्मा ने अनुभव किया कि देवों में अहंकार उत्पन्न होना अच्छा नहीं है। एक दिन ब्रह्म रूप धारण कर परमात्मा स्वयं देवताओं के समीप गए और एक तिनका उनके सामने रख दिया। उन्होंने सभी देवताओं को तिनके पर अपना प्रभाव डालने की चुनौती दी। अग्निदेव ने तिनके को जलाना चाहा, किंतु अपना संपूर्ण तेज तिनके पर डालने पर भी वे उसे जला न सके। अग्निदेव के पश्चात वायुदेव ने अपना प्रभाव दिखाया। तेज आंधी तूफान के चलने से भी तिनका उड़ नहीं सका। अब इंद्र की बारी थी। उन्होंने वज्र से तिनके पर चोट की, किंतु वह खंडित नहीं हुआ। सारे देवताओं ने एक एक कर अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया, किंतु तिनका पूर्ववत अपनी जगह बना रहा। जब देवताओं की शक्ति प्रभावहीन हो गई तो उन्होंने मिलकर मां भगवती से प्रार्थना की। मां भगवती प्रकट हुई और बोली, देवताओं, जिसे तुम तिनका समझ रहे हो वह तिनका नहीं, स्वयं तेज के स्वरूप ब्रह्म है। यह संपूर्ण जगत उन्हीं की शक्ति से संचालित है। दानवों से तुम्हारी जीत हुई है, इसमें तुम्हारे पुरुषार्थ के साथ परम ब्रह्म की कृपा भी शामिल है। तुम्हें अपनी जीत का अहंकार नहीं करना चाहिए। अतः किसी कार्य की पूर्णता और सफलता का श्रेय मात्र स्वयं को नहीं देना चाहिए। इससे अहंकार उत्पन्न होता है।